आज मुझे बहुत खुशी है कि हमारे भाई, हमारे मित्र, हमारी पार्टी के सीनियर लीडर सतिंधर जैन जी को अन्रेबिल कोट से जमानत मिल गई है सतिंद्र जैन जी इस देश में महला क्लिनिक की क्रांती के जनक है पब्लिक हेल्थ सिस्टम को सरकारी हेल्थ सिस्टम को सरकारी लोकल हेल्थ सिस्टम को सरकार के बड़े-बड़े हॉस्पिटल को कैसे शांदार बनाया जा सकता है और ये कोई असंभव काम नहीं है, इसको संभव करके दिखाया सतिंदर जैन जी ने दिल्ली के लोगों को सतिंदर जैन जी की वज़े से आज शांदार हॉस्पिटल मिले हैं नए नए हॉस्पिटल मिले हैं पुराने हॉस्पिटल का रिवेंप हुआ है उनकी वजए से और महला क्लिनिक जैसी इनोवेटिव चीज मिली है जिसको अब देश ही नहीं दुनिया भर के लोग जिसको जिससे सीख ले रहे हैं कई राज्यों में महला क्लिनिक बनाए गए हैं ये सब सतेंदर जैन जी की देन है सतेंदर जैन जी बहुत महनत के साथ दिल्ली के लोगों की सेवा कर रहे थे लेकिन भारतिये जनता पार्टी ने कोचक्र करके सेडियंतर करके क्योंकि उनको डर लग रहा था कि अगर अरविंद केजरिवाल जी की सरकार इसी तरह से दिल् प्रदेश के इस्पतालों को ठीक क्यों नहीं कर रहें आप बाकी राज्यों के जहां आपकी सरकारें वहां के इस्पतालों को सरकारी इस्पतालों को ठीक क्यों नहीं कर रहें ये बात पूछने लगेंगे इसलिए सतेंदर जैन जी को ग्रफतार किया गया कुछ नहीं मिला उ जूटे आरोप में जूटे सडियंत्र के तहत पीमले कानून लगा के उनके उपर उनको जेल में रखा गया यह भारती जनता पार्टी की बहुत बड़ी साजिश थी आज भारती जनता पार्टी की पूरी साजिश का परदा फास हुआ है क्योंकि सतिंदर जैन जी के खिलाफ क कुछ नहीं निकला आज ओन्रेविल कोर्ट में खुद यह अब्जर्व किया गया कि इस केस में अभी तो पता नहीं कितना समय लेगेगा क्यूं समय लेगेगा क्यूंकि कुछ मामला तो है नहीं अब इधर उधर से भानुमती का कुन्वा जोड़ जोड़ के कोई जूटा क केस मना रखा है तो आज मोदी जी को भारतिय जंता पार्टी को सतेंद्र जैंजी से माफी मांगनी चाहिए उनके इतने सारे दिन खराब करने के लिए और सिर्फ सतेंद्र जैंजी से नहीं आज मोदी जी को और भारतिय जंता पार्टी को दिल्ली के लोगों से माफी मांग सिर्फ जूंटे आरोप भारतिय जनता पार्टी ने लगाए और उनकी वजह से उनकी ED ने पकड़के लोगों को जेल में डाला, मुझको भी जूटे आरोप में डाला, मेरे यहां से कुछ ने मिला, अर्विंद केजरिवाल जी के हां से कुछ ने मिला, उनको भी जेल में डाल दिया, संजय सिंग जी के हां से कुछ ने मिला, उनको भी जेल में डाल के रखा सब काम बहुत तेजी से होंगे और दिली के काम बहुत अच्छे से होंगे अज संभावनाइव निकार से कि आप लोग सब को जाएंगे उनको लेने के लिए मैं बिल्कुल बिल्कुल लेने जाएंगे ठीक पहले सारे नेता आपके जो एके करके जेल में गए थे उनके बाहर आने अशित्रका है सिर्फ इसलिए ना कि मैं सटींदर जी अरविंद केजरिवाल जी के नितेरता में जिस तरह से एक के बाद एक हेल्फ सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम, बिजली के सिस्टम में, पानी के सिस्टम में काम कर रहे थे, उन कामों को रोक रहे हैं, इनका मकसद था, कुछ समय के लिए काम रोके, लेकिन इनकी साजिशें नाकाम हो रही हैं